आइए समुच्चय मतलब सेट को परिभाषित करते हैं। मान लेते हैं कि समुच्चय ए में संख्याएँ एक, तीन, पाँच, सात और अठारह हैं। समुच्चय बी में संख्याएँ एक, सात और अठारह हैं और समुच्चय सी में संख्याएँ अठारह, सात, एक और उन्नीस हैं। अब उपसमुच्चय यानी subset के बारे में जानते हैं। क्या समुच्चय बी समुच्चय ए का उपसमुच्चय है? एक समुच्चय उपसमुच्चय तब कहलाता है जब उसके सारे सदस्य किसी दूसरे समुच्चय के भी सदस्य हों। हम कह सकते हैं कि समुच्चय बी समुच्चय ए का उपसमुच्चय है। चलिए इसे लिख लेते हैं। यहाँ समुच्चय बी के सभी सदस्य समुच्चय ए के सदस्य भी हैं। अब हम कह सकते हैं कि समुच्चय बी ए का strict subset है, लेकिन ए के बराबर नहीं है। इसका मतलब यह हुआ कि कुछ चीजें जो समुच्चय ए में हैं, वे समुच्चय बी में नहीं हैं। हम ये भी कह सकते हैं कि समुच्चय बी समुच्चय ए का strict subset या उचित उपसमुच्चय प्रॉपर subset है। यहाँ कम या बराबर चिन्ह है और अगर बराबर के चिन्ह को काट दें तो ये strict subset होगा, जिसका मतलब है कि जो भी समुच्चय बी में मौजूद है वो समुच्चय ए का सदस्य है, लेकिन समुच्चय ए का प्रत्येक सदस्य समुच्चय बी का सदस्य नहीं है। समुच्चय बी एक strict subset या प्रॉपर subset है। उदाहरण के लिए समुच्चय ए ए का उपसमुच्चय है। वास्तव में प्रत्येक समुच्चय स्वयं का उपसमुच्चय होता है, इसलिए समुच्चय ए ए का उपसमुच्चय है। पर हम ये नहीं लिख सकते हैं कि समुच्चय ए ए का strict subset है। यहाँ ये असत्य है। चलिए थोड़ा और अभ्यास करते हैं। क्या ऐसा लिख सकते हैं कि समुच्चय बी सी का उपसमुच्चय यानी subset है? समुच्चय सी में एक, सात, अठारह है, इसलिए समुच्चय बी का प्रत्येक सदस्य निश्चित ही समुच्चय सी का हिस्सा है, इसलिए यह सही है। क्या लिख सकते हैं कि समुच्चय सी ए का उपसमुच्चय है? समुच्चय सी के सभी सदस्य समुच्चय ए में होने चाहिए। समुच्चय ए में 18, 7, 1 है, लेकिन उसमें 19 नहीं है, इसलिए यह असत्य है। हम कह सकते हैं कि समुच्चय बी सी का उपसमुच्चय है, या हम ये भी कह सकते हैं कि समुच्चय बी सी का strict subset है। हम इस संकेतन को पलटकर लिख सकते हैं और कह सकते हैं कि ए बी का superset है। यह समुच्चय बी को ए का उपसमुच्चय बताने का एक दूसरा तरीका है। हम ऐसा मान सकते हैं कि समुच्चय बी के सारे सदस्य समुच्चय ए में मौजूद हैं। समुच्चय ए में ज्यादा सदस्य भी हो सकते हैं और समुच्चय बी के बराबर भी हो सकते हैं। इस बात को बड़ा या बराबर संकेतन यानी सिंबल के द्वारा समझ सकते हैं। हम जानते हैं कि समुच्चय ए बी का strict superset है, जिसका मतलब है कि समुच्चय ए में वे सारे सदस्य शामिल हैं जो समुच्चय बी में हैं। तो इस प्रकार हम कह सकते हैं कि समुच्चय ए समुच्चय बी के समतुल्य यानी इक्विवेलेंट नहीं है।
आशा है कि आपको उपसमुच्चय, subset, strict superset और strict subset को बेहतर तरीके से समझने में मदद मिली होगी।